रेक्टिकल करना जब जिस दिन लगे कि ये पार ठीक नहीं चल रहा है। आज पैसर चाहिए और नहीं रहा है। आज तुमें पांच हजार की, दस हजार की, पचास हजार की, एक लाग, पांच लाग की जरुवत है, और कहीं से आवक नहीं है, भगवान कहीं न कहीं से आजाए, ऐसी कृपा, तो कुंदक केश्वर महाद्यू का नाम लेकर, एक कुष्प, उसका उंकर पर रगदो, जिस का रहते हैं, भगवान की और, ठीक है, जैसे भगवान गुपाल जी बेठे हुए है, तो भगवान को अगर आप कुष्प दो गए, तो फूल का मुख किदर रखोगे, भगवान की, और डंडी का मुख किदर रखोगे, अपनी, और उसी तरह, जब अपने टारे की सिद्ध को लोगों पुष्प चड़ाना वी नहीं आता कि कितने खुरों देना चाहिए होओ लोरे बएत। भगवान को रिजहाने के लिए कितने फूल भगवान को देना चाहिए बोलो तो कितने पुष्प भगवान को समर्पित करना चाहिए महाराज भगवान को कितने पुष्प देना चाहिए रिजहाने के लिए भगवान को अभी यहां से आवाज आई थी चार पुष्प भगवान को समर्पित करना चाहिए कितने पुष्प? चार बच्पन, जवानी, अदेडी और बुढ़ावा चार अवस्था समारने के लिए भगवान को चार पुष्प दिया जाते है पुष्प देते समय जिस दिन तुम भगवान को पुष्प दे रहा हो उस दिन हमें कुछ भी नहीं कहना हमारी तरफ से ये पुष्प भगवान से कहे पुष्प भगवान से क्या कहता है कि भगवान मुझे में जैसी सुगंद है वैसी इसके जीवन में सुगंद देना पुष्प कहता है भगवान, जैसे मुझे में ताजगी है, इसके जीवन में वेसी ताजगी देना, पुष्प कहता है भगवान, जैसे मेरी पत्तियों में रस है, इसकी जीवन में खुशियों का रस भर देना, ये पुष्प कहता है भगवान, हमें नहीं करना भगवान से को पुष्प दे दिया तो बगवान समझ रहा है तो याद आया इस टेज पे इसा लड़का घुटना टेक्ट के समर्पन के लिए हमने का बहुत बढ़े तो मना नहीं है पर हमारे यह इसा विल्हान नहीं है फूल वगरा देने का आप भले दुनिया के दिखावे के चक्तर में कुछ भी करो वह अलग भात है पर हमारे सास्त्रों में ऐसा कोई प्रमाण नहीं कि पुष्प आप किसी संसारिक मनुष्य को दे पुष्प अगर दिल से कुछ देना है तो भगवान को दो भगवान को समर्पन को हाँ, कोई गुरू है, सत्गुरू है, हम तो उनके लिए भी कहेंगे, अगर कोई गुरू जन आया, तो उसको पुष्प देने की जगह, पत्तियां निकालकर उसके चरणों में बिच्छा दीजी अमारा, गुरू के चरणार, जैसे शबरी अमबा, आती की हैं की शबरी अमब भगवान प्राप्त हुए, और जिब शबरी अमबा के दरवाजे पर जैसे भगवान के लिए कुष्प भी खेर देती है, आप भी गुरू जन के लिए, परमातमा के सुख के लिए, आप ये नहीं की भगवान को बहुत कुछ दो, भगवान को अगर चार कुष्प भी दे इपर दे जो चलेगा, तो यहां तो शिव रम हपॉरान में तुए भी नहीं एखा कि पंकडी बी दो शिव महपुरान को करति अपना दिल दो भगवान, क्या दो, अपना मन, अपना घर दये भगवान को दे गवान को संपना नाही धन नाही, दोलत नहींरी, सत्ता नहीं त भहान को अच्छा देना और भगवान को दो जो भगवान के पास में नहीं है हम भगवान को वो देते हैं जो भगवान के पास में लिया और भगवान को गेंदा का फूल चड़ा दो माला चड़ा दो ये चड़ा दो तो भगवान से भी तुपूछो तुमे अच्छा क्या लगता है बता हूं तुमारे लिए उलेकर आइगे कभी बगवान सकता हो जा अरे भाई तुम्हारे पास में अगर लाल कलर की साड़ी है और कोई तुम्हें लाल कलर की साड़ी दे तो तुम तैयार करोगी क्या अरे बोलो तो तुम्हारे पास तो पहले से हलमारी में 25-30 साड़ी यां लाल कलर की रखी कोई पीली दे तो तुम कोई तो तुमने नहीं है और किसी ने दिया तो तुमने उसमें तुमने घुट को तुमने लाल अची तो यह थी तो बेटी को बेटी को दे थी थोड़िए अगर वह तो बागवट्जी पेचड़ादा होता है कोई ने पूचाता कि गुरु जी दुनिया के लोग आरती में थे मंदिर में थे Pप मंदिर में थे भर मत के ज़गा पर चड़ा अच्छी ज़गा पर पर कहीं भेंगे तो हमने कहा है सीरी-सीरी बात है जो दुनिया में कहीं नहीं चलता वो इसी के पास चलता ति ये निभाता यही है जिसको सब ठुकरा दें जिसको सब निकाल दें जो कहीं ना चले वो महादेव के चरनों में चले एक बार शंकर के पास पहुचा खोटे सिख्ये को भी चपटी भवूत में हैं देखा जाना कुवेर का बता वो समसान की भवूत कहीं चले अरे बोलो तो कहीं नहीं चले अगर कोई मुर्दा जलाने जाए तो घर आके नहाए तो पत्नी करे बाहर वाल्टी रखिए जमालो जा और अगर एसी घुज जाए घर में फिर देखो तो में तो अकल ही नहीं है मुर्दा जला के आए हो पूरी अकल महीं पर छोड़ी आए है समसान बाहर जाओ ना हो कपड़े भी महीं छोड़ दो महीं घीले करो जिस गाड़ी पर आए हो गाड़ी पर पंडल वाए जब भल भी घीली करो मोगाई अब और एक पाड़ी दीरे से माराद में पानी चीट दूँए अब मादा दूँए अब विचार करना बुद्ध समसान की रात कहीं नहीं चले पर एक ही को चले किसको मारे वो उसके पास ऐसी चले कि वो ही भसमी करोडों की हो जाती दक्षिन मुखी शंक होता है गनेश शंक होता है लच्चमी शंक होता है नारायन शंक होता है माराद कुवेर शंक होता है उत्तरवरती शंक होता है भूमी शंक होता है और राक्षस शंक होता है एक शंख हमारे घर में एसा राक्षस शंख कहीं हम गए बजार में और हम खरीद कर लिया है तो राक्षस चो शंख होता है जब तक वो घर की अंदर रहता है तब तक घर में आशान्ती बन ही रहे चाहे सास हो, ननन्द हो, देवरानी हो, जिठानी हो, भाई भाई हो, उठुम कभीला हो और कई लोग करते मारत पत्नी का सुभावती वरे, कोई करता मा का सुभावती वरे, कोई करता जिठानी का सुभावती वरे, कोई करता पत्ती का सुभावती वरे, अर्था याद करना मत तो तुमारे घर में कोई शंक यसा रखा हुआ है तो उसका राक्षश्वर्ति शंक रखा हुआ है जिसके कानवस वो राक्षश्वर्ति देगा ही मारत उसी तरह एक गनेश शंक होता है पूजन में गणे शंक के अगरति योत्य सून जैसे मुड़ा हुआ तो उस गंश संक में पानी डालकर मारत उसमें कमल गट्टा कमल गट्टा उसमें पटक दिया जाता है शुकरवार के दिया शुकरवार, शनिवार और रविवार, तीन दिन तक उसमें पानी भरा रिंदे, सोम बार के दिन, जिसकी वानी नहीं है मारत, जो की हकला रहा हो, तोतरा बोल रहा हो, या बिल्कुन नहीं बोलता हो, वानी खुली नहीं रही हो, मारत, तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर, सुबह स सुम बार के दिन उसको कुछ भी मिना खाए पिये उस पानी का आच्चमन कराई है उसकी वानी आना प्रारम होगी और पाँच या साथ वार कुंदकेश्वर महादयों का ना उससे भुलवाई मार वानी भी क्लियर होगी हकलाना बंध होगा और उसकी आवाज बाबा की कुंदकेश्वर की कुंदकेश्वर की कुनहा है कुंदकेश्वर भगवान का जो नाम जाप है वो सुक प्रदान करता है हम तो कई वेपारियों से करते हैं कि अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि आज दिन बर से दुकान नहीं चली है और यह तुम जाओ तो कलसी करके देख ले कि इसलिए practical जरू करना practical का जमाना करना चाई है एक महाराच जी प्रबचन में कह रहा थे शराव नहीं पिना चाहिए स्राव पीने वाला व्यक्थी अधिर स्पीने वाला व्यक्थी घटर में पड़ा होता है है surface करने बड़ा होता है मत पियो यह गंदा नाली का पानी है उसी में माराज का पेचनवाला बेठा था उटके खड़ा हो गिया ओ माराज तो इतनी बड़ी-बड़ी बात किया रहा तेरा सगगा भाई पी के तो नाली में पढ़ा है तुआ हमको ग्यान देरा तेरे बाई को क्यो तो बिल्कुल मत करना हो नहीं तो तुम और लोग लालेच में करने वेडिया है तुम होसी यार कम हो कई श्री शिवाई नमस्दुकुहम्छ स्री शिवाई नमस्दुकुहम्छ